स्वागत है आपका AR news India पर, मैं हूं आपके साथ Aqil Raza. कानपुर का मुख्य आरोपी Vikas Dubey एनकाउंटर में ढेर हो चुका है। पुलिस का दावा है कि वो भागने की कोशिश कर रहा था, जिसके बाद उसे एनकाउंटर में मार गिराया गया। लेकिन सवाल अभी भी बाकी हैं। विपक्षी दलों के सवाल, बुद्धिजीवियों के सवाल, वो सवाल जो Vikas Dubey से जुड़े हुए हैं, वो सवाल जिनके जरिए उन लोगों तक पहुंचा जा सकता था जो Vikas Dubey को संरक्षण दे रहे थे। बीजेपी के प्रवक्ता सपा और बसपा जो पिछली सरकारें हैं उन पर आरोप लगाती रही हैं और समाजवादी पार्टी के मुखिया सख्त जांच की कार्रवाई की मांग करते हैं कि इससे कोई भी पार्टी का नेता जुड़ा हुआ क्यों ना हो, लेकिन सच जो है वो सामने आना चाहिए। हालांकि Vikas Dubey अब मर चुका है, लेकिन सच सामने कैसे आएगा ये बहुत बड़ा सवाल है। एक वीडियो हमारे सामने आया है, वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है और वीडियो में ये दावा किया जा रहा है कि इस कार में, वीडियो में एक कार दिखाई दे रही है जो टाटा सफारी है। सफारी कार में बैठा हुआ पिछली सीट पर Vikas Dubey बताया जा रहा है और जहां पर Vikas Dubey का एनकाउंटर हुआ है वहां पर जो कार पलटी हुई है वो कार कोई दूसरी है, यानी वो कार टाटा सफारी नहीं है। सबसे पहले मैं चाहूंगा कि आप पहला वीडियो देख लीजिए, जिस वीडियो को देखकर लोग सोशल मीडिया पर ये कह रहे हैं कि ये वीडियो में जो दिखाई दे रही ये कार है वो उस एक्सीडेंट जहां पर हुआ है, जहां पर कार पलटी गई है, जहां पर Vikas Dubey का एनकाउंटर हुआ है, उसको मार गिराया है, उससे कुछ ही मिनट पहले का ये वीडियो बताया जा रहा है। और वो वीडियो में देखा जा सकता है कि वो एक टोल से निकलती हुई, टोल टैक्स से निकलती हुई वो कार है जहां पर वीडियो बनाई गई है उस कार की। सबसे पहले वो आप वीडियो देख लीजिए, फिर हम बात करते हैं। वीडियो में आपने देखा जो कार निकल रही है वो टाटा सफारी है। हुलिये से भी कहीं ना कहीं ऐसा लगता है, ऐसा प्रतीत होता है कि पिछली सीट पर बीच में जो बैठा है वो Vikas Dubey ही था। लेकिन उसके बाद जब वहां पर जहां पर घटनाक्रम हुआ है सारा, जहां पुलिस ने बताया है कि यहां पर उनकी कार पलटी गई है और उसके बाद यहां से Vikas Dubey ने भागने की कोशिश की है, जिसके बाद उसको ज, जवाबी कार्रवाई करते हुए गोली लगी है और उसमें उसकी मौत हुई है। लेकिन जो कार पलटी हुई है वो तस्वीरें आपकी स्क्रीन पर ये रही। उन तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि ये कार जो है वो टाटा सफारी नहीं है बल्कि टी यू वी थ्री हंड्रेड बताई जा रही है और दिख रही है। और साथ ही साथ आपको बताते चलें, जो इसका नंबर आप देख रहे हैं, ये नंबर और जो नंबर की कार टोल टैक्स से निकलती हुई नजर आ रही है वो दोनों एकदम अलग हैं। तो अब सवाल ये उठ रहा है कि आखिर ये कैसे हो सकता है कि टाटा सफारी कार जो है वो पलटकर टी यू वी थ्री हंड्रेड हो गई। कुछ ही मिनटों पहले का ये वीडियो बताया जा रहा है जो टोल टैक्स से निकल रहा है और उसके आगे जाके वो कार पलटी हुई दिखाई गई है जहां पर Vikas Dubey का एनकाउंटर हुआ है। तो ये गंभीर सवाल हैं। साथ पूरे मामले को लेकर अखिलेश यादव ने पहले ही फोन का सीडीआर सार्वजनिक करने की बात कही थी, जांच करने की बात कही थी। ऐसा वो अभी भी कह रहे हैं कि एक इंटरव्यू के दौरान उन्होंने कहा है कि भले ही Vikas Dubey तो मर चुका है लेकिन उसका फोन अभी भी होगा, उसके पास जो चीजें मिली होंगी वो सबूत होंगे। फोन का सीडीआर सार्वजनिक करें, कार्रवाई करें, उसमें जिनके भी नंबर सामने आते हैं, जिनके contact contact details, call details सामने आती है, वो सार्वजनिक करें। उससे ये पता लगाया जा सकता है कि Vikas Dubey को संरक्षण देने वाले जो लोग हैं वो बीजेपी से आते हैं, वो समाजवादी पार्टी से आते हैं, वो बीएसपी से आते हैं या किसी और अन्य दल से ताल्लुक रखते हैं। ये सारा क्लियर हो जाएगा। अखिलेश यादव का अभी भी यही कहना है कि जांच जरूर होनी चाहिए, जिससे जो आरोपी हैं अभी भी जो कथित तौर पर जिनके संरक्षण देने की बात कही जा रही थी वो पुलिस महकमे से भी हो सकते हैं, वो पॉलिटिशियंस भी हो सकते हैं, नेता भी हो सकते हैं, लेकिन वो साफ सामने आने चाहिए ताकि उनके कर्मों की सजा उन्हें मिल सके, उन पर सख्त कार्रवाई हो सके। ऐसा अखिलेश यादव अभी भी कहते हुए नजर आ रहे हैं। वो इसलिए भी कह रहे हैं क्योंकि आपको पता है कि पिछले कई दिन से जो न्यूज़ चैनल्स पर डिबेट चल रही थी उसमें बीजेपी प्रवक्ता साफ ये आरोप लगा रहे थे कि Vikas Dubey का फलना फूलना बीएसपी और समाजवादी पार्टी की जो सरकारें रही हैं उसमें रही हैं। हालांकि आपको बताते चलें कि बीजेपी की जब सरकार थी दो हज़ार एक में, तब उन पर उन्होंने जो है आ, मंत्री की हत्या थाने में जाकर की थी, ये भी उन पर था। तो कितने सारे मामले अभी भी जुड़े हुए हैं कि पहले से ही अगर उसका रिकॉर्ड ऐसा रहा है तो कई सारे लोगों तक इसके तार जरूर जुड़े होंगे। और वो अभी भी, क्योंकि जिस तरह से लोग ये कह रहे थे कि मुखबरी इसके लिए लोग कर रहे हैं कि जब आठ पुलिसकर्मी थाने से चले थे तभी Vikas Dubey को उसकी सूचना मिल गई थी और इसने कहा था कि आएंगे लेकिन कफन में मैं पहुंचाऊंगा और उनको शहीद कर दिया था। तो ज़रूर उसके जो है वो आ, उसको सूचना पहुंचाने वाले उसके मुखबिर अभी भी मौजूद हैं और उन तक पहुंचना बेहद ज़रूरी था। और अब मरने के बाद भी कहीं ना कहीं ऐसे सबूत ज़रूर होंगे जिस पर कार्रवाई की जा सके। और अब जो ये वीडियो सामने आया है ये वाकई हैरान करने वाला है। अब अगर ये वीडियो सच साबित होता है और इसमें कितनी सच्चाई है अभी हम इसकी पुष्टि तो नहीं कर सकते, लेकिन ये जो आरोप लग रहे हैं, जो आरोप आ, सामने आ रहे हैं और लोग ये कह रहे हैं कि ये कुछ मिनट पहले का वीडियो है और एकदम गाड़ी कैसे चेंज हो सकती है, पुलिस की कार्रवाई पर सवाल उठा रहे हैं कि स्क्रिप्ट जो पुलिस को पुलिस को ये कह रहे हैं कि पुलिस ने स्क्रिप्ट तैयार की है ऐसा करने के लिए। बहरहाल मामला जो भी है इस पर कार्रवाई करने की ज़रूरत है, इस पर जांच का विषय है और पुलिस को भी स्पष्टीकरण देने की ज़रूरत है। साथ ही साथ आपको बताते चलें कि बीएसपी प्रमुख मायावती ने भी इस मामले को लेकर जांच की मांग की है। उन्होंने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में इस पूरे मामले की, इस एनकाउंटर की जांच होनी चाहिए। इस तरह की बात अपने ट्विटर हैंडल से मायावती ने भी रखी है। आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय जरूर दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। शुक्रिया।